नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सबका आपके अपने YouTube channel DRS maths DRS toppers live पर स्वागत करते हैं। हम लोग पढ़ रहे हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी। वर्ल्ड ज्योग्राफी में South America. South America में अभी तक हमने ये जाना कि South America में कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं, उनकी राजधानी क्या-क्या है, उनकी लोकेशन आपने देखी, और आपने देखा कि सी, गल्फ, स्ट्रेट कौन-कौन सी हैं जो South America के चारों तरफ हैं। उसके साथ ही साथ आपने फिजिकल फीचर्स देखा। फिजिकल फीचर्स का मतलब कि कहाँ पर माउंटेन है, कौन सा फेमस माउंटेन है, कहाँ पर डेजर्ट एरिया है, कहाँ पर प्लेन एरिया है, क्लियर। वहाँ के लेक्स आपने देखी कौन-कौन सी फेमस लेक्स है, और आपने ये भी देखा कि वहाँ पर कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, क्लियर। इन सारी चीज़ों को देखने के बाद में अब South America में बचता है कि अब हम South America को कंट्री बाय कंट्री देखें। बात करते हैं दक्षिण अमेरिकी देश चिली की। इसकी राजधानी सैंटियागो। ये रहा चिली। अगर आप इसको देखो तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी मकर रेखा के ऊपर से यहाँ नीचे टेरा डेल फ्यूगो तक ये पूरा फैला हुआ है। तो पूरे विश्व में अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा अक्षांशीय विस्तार रखने वाला कोई देश है तो वो है चिली। देखते हैं इसके बारे में। Chile have maximum latitudinal expansion in the world, that is why Chile have maximum climatic zones in the world. जितना ज़्यादा अक्षांशीय विस्तार होगा उतना ज़्यादा वहां पर क्या होगा, क्लाइमेटिक जोन होगा। कौन कौन से क्लाइमेटिक जोन्स यहाँ पर हो सकते हैं, अब आप देखो इसके ऊपर है कौन सा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, मकर रेखा के ऊपर वाला जो जोन होगा यहाँ पर ट्रॉपिकल, ठीक है। यहाँ पर इस एरिया में ये आपका कैसा होगा, टेम्परेट, और फिर कहीं कहीं पर अलग अलग होगा। देखते हैं कौन कौन सा जोन है यहाँ पर। क्लाइमेटिक जोन्स की बात करें अगर हम नॉर्थ टू साउथ, तो सबसे पहले आता है डेजर्ट क्लाइमेट, फिर आता है मेडिटेरेनियन क्लाइमेट, और फिर आता है western European climate and then polar climate. Polar climate सबसे दक्षिण में टेरा डेल फ्यूगो और उसके आसपास, उसके ऊपर वेस्टर्न यूरोपियन क्लाइमेट, उसके ऊपर वालपराइसो और सैंटियागो के आसपास मेडिटेरेनियन क्लाइमेट, और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और उसके ऊपर वाले एरिया में क्या होता है आपका डेजर्ट क्लाइमेट होता है, ठीक है। तो ये वाले एरिया में यहाँ से शुरू करेंगे तो पहले डेजर्ट क्लाइमेट आएगा, फिर मेडिटेरेनियन क्लाइमेट आएगा, फिर उसके बाद आपका क्या आएगा, यूरोपियन क्लाइमेट होगा, और फिर उसके बाद इसके नीचे आपका ये क्या हो गया, पोलर क्लाइमेट हो गया। इंपॉर्टेंट सिटीज कौन कौन सी हैं? एरिका, वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा सूखी city, most driest city of the world. यहाँ पर पिछले 33 सालों में सिर्फ 5 सेंटीमीटर रेनफॉल हुई। इसको क्या कहते हैं, घोस्ट सिटी। इसी वजह से इसे क्या कहते हैं, घोस्ट सिटी। घोस्ट सिटी क्यों भाई, जब इतनी कम बारिश होगी, पानी होगा ही नहीं, तो लोग वहां पे रहेंगे ही नहीं, तो पूरा का पूरा शहर एकदम खाली और वीरान पड़ा हुआ है। इसीलिए इसको क्या कहते हैं, घोस्ट सिटी कहते हैं। अगर आप देखोगे अरिका कहां पर है, तो ये रहा एरिका, ठीक है, ghost city, most driest city of the world.
कहाँ पर सिचुएटेड है? चिली के बिल्कुल नॉर्थ में। यहाँ पर कैसा क्लाइमेट होगा चिली में? बिल्कुल सही, डेजर्ट क्लाइमेट। रेनफॉल कितनी है? 5 सेंटीमीटर। कब से? पिछले 33 सालों से। आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद आता है आइकिक। आइकिक फेमस है किसके प्रोडक्शन के लिए? नेचुरल नाइट्रेट के उत्पादन के लिए। यहाँ पर एक पक्षी पाई जाती है गुआनो बर्ड। कौन सी? गुआनो बर्ड, जो अटाकामा डेजर्ट में पाई जाती है। इसके बीट, जो ये बीट करती है, इसके बीट में नेचुरल नाइट्रेट पाया जाता है। स्टार्टिंग में हमने आपको शायद इस पक्षी का नाम, जहां तक मुझे ध्यान आ रहा है, मैंने आपको बोला था अटाकामा बर्ड। तो ये गुआनो बर्ड, आप गुआनो बर्ड है इसका नाम, अटाकामा बर्ड के नाम से भी ये फेमस है। ठीक है, तो गुआनो बर्ड पाई जाती है कहाँ पर? अटाकामा डेजर्ट में। जो इसके बीट में क्या पाया जाता है? नेचुरल नाइट्रेट। इस वजह से जो आइकिक है, यह आइकिक किसके प्रोडक्शन के लिए फेमस है? नेचुरल नाइट्रेट के लिए। अब देखते हैं आइकिक है कहाँ पे। आप अगर ये देख पाओगे तो एरिका के बिल्कुल नीचे ये रहा, ये था एरिका, उसके नीचे आपका ये है आइकिक। आइकिक किसके प्रोडक्शन के लिए फेमस है? नेचुरल नाइट्रेट के लिए। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। फिर नेक्स्ट आता है चुक्की कमाटा। ये world, Chuquicamata is world's biggest copper mining centre. पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा कॉपर की अगर खान अगर कोई बोले तो वो कहां पर है? चुक्की कमाटा है। ये कहां पर है? चिली में। उसके बाद आता है वालपरेसो। वालपरेसो किसके लिए फेमस है? वाइन इंडस्ट्रीज के लिए। वाइन इंडस्ट्रीज क्यों? हमने आपको बोला अगर आप इस चीज को देखोगे तो ये यहां पर आपको दिखाई देगा, ये यहां पर ये रहा चुक्की कमाटा, ठीक है, बिल्कुल ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के ठीक ऊपर। अब ये डेजर्ट क्लाइमेट जब खत्म होगा उसके नीचे आपको कौन सा मिलेगा? मेडिटेरेनियन क्लाइमेट, भूमध्य सागरीय जलवायु। अगर आपको ध्यान हो तो हमने आपको बताया था जहां पर मेडिटेरेनियन क्लाइमेट होगा वहां पर सिट्रस फ्रूट्स पाए जाएंगे। सिट्रस फ्रूट्स वहां पर होंगे तो वहां पर जो इंडस्ट्री डेवलप होगी वो कौन सी इंडस्ट्री डेवलप होगी? Wine industries. क्लियर? तो ये रहा वालपरेसो। वालपरेसो ये रहा, यहां पर क्या होता है? वाइन इंडस्ट्रीज डेवलप्ड है यहाँ पे। तो ये किसके लिए फेमस है वालपरेसो? वाइन इंडस्ट्रीज के लिए फेमस है। चुकीकमाटा किसके लिए फेमस है? वर्ल्ड की बिगेस्ट कॉपर माइनिंग सेंटर के लिए। ठीक है, इसके ऊपर क्या है? आइकिक। आइकिक किसके लिए फेमस है? Production of natural nitrate. उसके ऊपर कौन है? एरिका। एरिका क्या है? पूरे वर्ल्ड का मोस्ट ड्राइएस्ट सिटी है, घोस्ट सिटी के नाम से भी फेमस है। यहां तक क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है आपका कॉन्सेप्शन। तो कॉन्सेप्शन क्या है? ये यहाँ की एजुकेशन सिटी है चिली की। एजुकेशन सिटी का मतलब कि एजुकेशन हब्स जो होंगे वो कहाँ पर डेवलप्ड हैं? कॉन्सेप्शन में। और उसके बाद आता है पुंटा एरिनाज। अगर आपको ध्यान हो पिछले लेक्चर्स तो वहाँ पर हमने आपको दिखाया था पुंटा एरिनाज को कहाँ पर? मैगलन स्ट्रेट के बिल्कुल जस्ट ऊपर, मैगलन स्ट्रेट जहाँ से होकर क्रॉस हो रही थी तो वहाँ पर जो एक केप इस तरीके से केप टाइप बन रहा था और ये थी मैगलन स्ट्रेट बीच में, तो ये वाला जो पोर्शन था इसको हमने क्या बताया था? पुंटा एरिनाज। ये क्या है? Southern most habited city of the world.
ये रहा कॉन्सेप्शन। कॉन्सेप्शन क्या है यहाँ का? बिल्कुल सही, चिली का एजुकेशन सिटी। ये रहा कॉन्सेप्शन। और जब आप नीचे आओगे तो यहाँ पर नीचे हमने आपको ये दिखा रखा था कि यहाँ पर यह है आपका पुंटा एरेनाज। ये क्या है आपका? Southern most habited city of the world. Chile fishing के लिए भी बहुत फेमस है। किसके लिए? पॉपुलर फॉर फिशिंग, ठीक है। तो इस वजह से चिली एक फिश प्रोड्यूसिंग कंट्री भी है। ह्यूज अमाउंट में यहाँ से फिश का एक्सपोर्ट होता है, फिश का प्रोडक्शन होता है। तो यही चीज़ क्या है, Chile is very much popular for fishing and is a fish producing country. Peru, Peru के बारे में देखते हैं। ये रहा पेरू। पेरू की कैपिटल हो गई लीमा। चलो आगे अब देखते हैं इसके बारे में क्या है। पेरू एक पुअर कंट्री है क्योंकि इसका मैक्सिमम रीजन क्या है, माउंटेनियस है। माउंटेनियस रीजन है तो एग्रीकल्चर होगी नहीं, एग्रीकल्चर नहीं होगा तो सोर्स ऑफ इकोनॉमी बहुत कम होगा। लीमा यहाँ की बिगेस्ट सिटी है और बिगेस्ट सिटी होने के साथ साथ एक ग्रेट कल्चरल, इंडस्ट्रियल और कॉमर्शियल सेंटर भी है। पूरी कंट्री की 30% पॉपुलेशन इसी सिटी में, इसी मेगा सिटी में रहती है। किसमें? लीमा की बात कर रहा हूँ मैं। बात कर रहे हैं पेरू की, तो पेरू जो है ये स्पेन की कॉलोनी हुआ करती थी। किसकी कॉलोनी थी? स्पेन की। और ये 1821 में उससे आज़ाद हुई। क्लियर? और पेरू एंशियंट टाइम में पेरू जो है वो इंका एम्पायर, जो हमने आपको बताया था इंका सिविलाइजेशन यहाँ पर डेवलप्ड ही South America में, तो इंका एम्पायर का जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट हुआ करता था। अगर हम बात करें लीमा की, तो लीमा भी बिगेस्ट सिटी के होने के साथ साथ एक पोर्ट है किसका? पेरू का। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक जानवर पाया जाता है लीमा, एक एनिमल है लीमा। ये यूज होता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए माउंटेनियस रीजन में। जैसे आप देखते हैं याक यूज होता है यहाँ इंडिया में, वैसे ही पहाड़ी क्षेत्रों में माउंटेनियस रीजन में ट्रांसपोर्टेशन के लिए, सामान लाद करके ले जाने के लिए, उसको ढोने के लिए जो ये जानवर यूज होता है, इसको, इसका नाम क्या है? लीमा। पेरू जो है कि एक रिच है मिनरल्स में, किसके लिए? मिनरल रिसोर्सेज में, और it is one of the leading producers of silver country, ठीक है। अब इसके बाद सेरो डे पास्को, कौन सी? सेरो डे पास्को, ये एक सिल्वर माइनिंग सेंटर है पेरू का। अगर बात करते हैं यहाँ के मेजर एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स की, कौन-कौन से यहाँ पर हैं, तो उसमें आता है आपका cotton, wool, sugar, coffee, rice beans, ठीक है, एंड पोटैटोज। कॉर्न जो मेज़ है वो नेटिव है पेरू का, ठीक है, जो मक्का जिसको आप कहते हैं, that is native to Peru. Fishing industries भी यहाँ पर डेवलप्ड है पेरू में, और पेरू जो है कि ये is the world's most important producer of fish meals, ठीक है, जो मछली uh, का भोजन, मछलियों से बनने वाले जो भोजन है उसका मतलब उसका प्रोडक्शन, उसके प्रोड्यूसर्स में ये एक one of the most important producer है।
दक्षिण अमेरिका की कंट्री इक्वाडोर, देखते हैं इसको। ये रहा आपका इक्वाडोर, कैपिटल है इसकी क्वीटो। दुनिया की पहली ऐसी राजधानी, फर्स्ट ऐसी कैपिटल जो इक्वेटर, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा पर स्थित है, वो कौन सी है? क्वीटो। ये रहा क्वीटो, वर्ल्ड्स हाईएस्ट कैपिटल, विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी, या यूं कहें कि सब आ, सबसे ऊंचा राजधानी शहर कौन सा है? क्वीटो है। इसका फेमस पोर्ट कौन सा है? गुआकिल पोर्ट। कहाँ सिचुएटेड है? गल्फ ऑफ गुआकिल में। जैसे ही नाम आए इमीडिएटली ये सारी चीज़ें आपके माइंड में तुरंत आ जानी चाहिए। गालपैगोस आइलैंड, ये किसका है? ये इक्वाडोर का आइलैंड है। कहाँ पर सिचुएटेड है? West of Ecuador in Pacific Ocean. यहाँ तक इतनी बातें, नाम लो, इतनी चीज़ें आपको तुरंत ध्यान में आ जानी चाहिए। यहीं पर एक चीज़ और आप जान लो, ये जो इक्वाडोर का आइलैंड है गालापेगोस, कौन सा? गालापेगोस, ये गैलापेगोस या गालापेगोस जो कह लो, ये विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। तो गालापेगोस प्रशांत महासागर में भूमध्य रेखा के आसपास फैले जो ज्वालामुखी द्वीपों का एक समूह है, जो इक्वाडोर से इक्वाडोर से कितनी दूरी पर है? 972 किलोमीटर, 972 किलोमीटर पश्चिम में स्थित है। यह यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। किसका? यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। इसी द्वीप पर चार्ल्स डार्विन ने, किसने? चार्ल्स डार्विन ने अपने रिसर्च किए थे। किसने? चार्ल्स डार्विन ने अपने क्या किए थे? जैव विविधता का अध्ययन कहाँ पे किया था? गैल गैलापेगोस आइलैंड पर, गैलापेगोस द्वीप पर, जो किसका द्वीप है? ये इक्वाडोर का आइलैंड है। कहाँ पर स्थित है? इक्वाडोर से 972 किलोमीटर पश्चिम में भूमध्य रेखा के आसपास फैला कैसा ज्वालामुखी द्वीपों का एक समूह है। आगे बढ़ते हैं तो कैपिटल क्या हो गई? Quito, situated at equator, having ideal equatorial climate for living. Its maximum region is mountainous. तो इक्वेटर की मैक्सिमम रीजन कैसा है? पहाड़ी क्षेत्र है, माउंटेनियस है। गालपे गालापेगोस या गालपेगोस आइलैंड द्वीप जो है ये क्या है? Situated in Pacific Ocean, it is a part of Ecuador. It is famous for production of banana. किसके प्रोडक्शन के लिए फेमस है? बनाना के प्रोडक्शन के लिए ये फेमस है, केले के प्रोडक्शन के लिए। Ecuador has first rank in per hectare production of banana. एक हेक्टेयर एरिया में जो बनाना प्रोड्यूस होगा, जितना केला ये उत्पादन करता है पूरे वर्ल्ड में, अगर पर हेक्टेयर प्रोडक्शन का कंपैरिजन किया जाए तो इक्वाडोर की फर्स्ट रैंक है per hectare production of banana में, और इंडिया की फर्स्ट रैंक है टोटल प्रोडक्शन ऑफ बनाना में। सबसे ज़्यादा केला कहाँ, किस देश में पैदा होता है? अगर क्वांटिटी के मामले में देखोगे तो इंडिया। पर हेक्टेयर सबसे ज़्यादा केला की पैदावार कहाँ पर होती है? तो वो होता है इक्वाडोर में। गुआकिल एक पोर्ट सिटी है किसकी? इक्वाडोर की। कहाँ पर सिचुएटेड है? गल्फ ऑफ गुआकिल पे। दुनिया के सबसे ऊंचे और एक्टिव वॉल्केनो सबसे ऊंचा और जागृत ज्वालामुखी कहां पर सिचुएटेड है? इक्वाडोर में। नाम क्या है? Chimborazo and Cotopaxi. Chimborazo and Cotopaxi. Chimborazo की हाइट कितनी है? 6310 मीटर। और दूसरा कौन सा है? कोटोपैक्सी। तो ये दोनों जागृत ज्वालामुखी जो कि हाईएस्ट हैं, ये कहाँ पर सिचुएटेड है? इक्वाडोर में। यहाँ की 50% पॉपुलेशन अगर आप देखोगे तो वो रहती है इसके कोस्टल रीजन में। किधर? कोस्टल एरिया में 50% पॉपुलेशन रहती है वेस्टर्न कोस्टल रीजन में। इक्वाडोर सिर्फ और सिर्फ per capita per hectare production नहीं है बनाना के फर्स्ट रैंक में, बल्कि ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट बनाना एक्सपोर्टर भी है। मतलब सबसे ज़्यादा बनाना पूरे वर्ल्ड में अगर कोई एक्सपोर्ट करता है तो वो है इक्वाडोर। इंडिया की फर्स्ट रैंक है टोटल प्रोडक्शन ऑफ बनाना में, तो जितना पैदा करते हैं उतना क्या उससे ज़्यादा ये कंज्यूम भी करते हैं, ठीक है। लेकिन इक्वाडोर में क्या है कि ये इनकी पैदावार बहुत अच्छी है और पैदावार होने के साथ साथ ये उसको एक्सपोर्ट भी करते हैं, निर्यात भी करते हैं। किसका? केले का। तो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बनाना यानी केले का निर्यात करने वाला देश कौन सा है? वो है इक्वाडोर। और केले के साथ साथ जो दक्षिणी अमेरिका की सबसे हल्की लकड़ी है बालसा, जो हमने आपको बताया था, उसका भी एक्सपोर्टर कौन है? इक्वाडोर। कहाँ से? यही गल्फ ऑफ गुआकिल, जो इनका गुआकिल पोर्ट सिटी है, गुआकिल से वो क्या होती है? एक्सपोर्ट हो जाती है। तो ये सारी बातें थी किसके लिए? इक्वाडोर के लिए। एंडीज माउंटेन के पूर्वी ढाल तथा उच्च नदी घाटी एवं मैदानी भाग को इक्वाडोर में हम नाम देते हैं ओरिएंटे। क्या बोलते हैं इसको? ओरिएंटे। ये कहाँ पे है? इक्वाडोर में। वहीं अगर हम बात करते हैं पेरू की, तो पेरू में इसे कहते हैं मोन्टाना। क्या बोलते हैं इसको? Montana, M O N T A N A. और वहीं पर अगर हमें ये बात बतानी हो बोलीविया में इसे क्या कहते हैं, तो बोलीविया में इसे कहते हैं युगांस। क्या कहते हैं? युगांस। किसे? एंडीज माउंटेन के पूर्वी ढाल एवं उच्च नदी घाटी एवं मैदानी भाग को, ठीक है। तो इक्वाडोर में ओरिएंटे, पेरू में मोन्टाना और बोलीविया में युगांस कहते हैं। साउथ अमेरिकन कंट्री कोलंबिया, दक्षिण अमेरिकी देश कौन? कोलंबिया। कोलंबिया आपको ये दिख रहा, इसकी राजधानी क्या है? बोगोटा। और कोलंबिया एकमात्र ऐसी कंट्री है जिसका नाम क्रिस्टोफर कोलंबस के नाम पे पड़ा हुआ है। It is the only South American country located on the coast of the Atlantic and Pacific Ocean. आप देखोगे तो इधर क्या है? पैसिफिक ओशन, और इधर से क्या होगा जो आपका कैरेबियन सी या ये किसका है? अटलांटिक ओशन। तो इकलौती ऐसी कंट्री है जो पैसिफिक ओशन और अटलांटिक ओशन के कोस्ट पर सिचुएटेड है। अगर आप ये देखो कि कोलंबिया किसके किसके साथ अपनी बाउंड्री बनाता है, तो इधर है पनामा, इधर आपको दिखेगा वेनेजुएला और इधर आपको दिखेगा ब्राज़ील। तीन देशों के साथ ये अपनी बाउंड्री शेयर करता है। वेस्ट में कौन है? पैसिफिक ओशन, प्रशांत महासागर। इधर कौन है? कैरेबियन सी या अटलांटिक ओशन आप कह लो। क्लियर है?
इसका मैक्सिमम रीजन कैसा है? माउंटेनियस है, पहाड़ी क्षेत्र है। जो प्लेन रीजन है वो नॉर्थ में है और वो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए फेमस है। एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स कहाँ पर होंगे? नॉर्थ रीजन में, जो इसका प्लेन रीजन है। अगर हम बात करते हैं कोलंबिया की, तो इसका मैक्सिमम रीजन जो है वो एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट से कवर्ड है। Colombia is also a coffee producing country. Coffee fields in Colombia is called as finca. जहाँ पर कॉफ़ी का उत्पादन होता है कोलंबिया में, उसको कि, उस जगह को किस नाम से जानते हैं? फिंका के नाम से जानते हैं। कोलंबिया वर्ल्ड की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर एंड एक्सपोर्टर है किसकी? माइल्ड कॉफ़ी की। अगर आप बात करो माइल्ड कॉफ़ी की, तो ये पूरे वर्ल्ड में इसकी लार्जेस्ट प्रोड्यूसर और लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है कौन? कोलंबिया। और इसके साथ ही साथ ये वर्ल्ड में जो है कि ये लीडिंग प्रोड्यूसर है एमरल्ड्स का, और उसके साथ ही साथ ये प्लेटिनम और गोल्ड का, ये क्या है? लीडिंग प्रोड्यूसर है। ठीक है, यहाँ तक आगे बढ़ते हैं। South American country Venezuela. Venezuela आपको दिख रहा है, ये रहा वेनेजुएला। कैपिटल इसकी क्या है? कराकस। यहाँ तक समझ में आ गया। यहाँ पर लेक कौन सी है? मराकाइबो लेक। मराकाइबो लेक में कौन सा एक रीजन पाया जाता है? मराकाइबो, जहां पर किसका कलेक्शन किया जाता है? प्रोडक्शन किया जाता है। लेक मराकाइबो के पास में जो मराकाइबो रीजन है, ये रहा मराकाइबो। यहाँ पर किसका प्रोडक्शन होता है? पेट्रोलियम ऑयल्स का। ठीक है। Only country of South America which is member of OPEC, OPEC. OPEC की जो मेंबर कंट्री है वो इकलौती ऐसी कंट्री है, वो कौन सी है? वेनेजुएला। क्लियर है। बाकी वेनेजुएला का नाम आते ही आपको क्या याद आना चाहिए कि वर्ल्ड का जो हाईएस्ट फॉल है, एंजल फॉल, वो कहाँ पर है? वो यहीं पर है, वेनेजुएला में ही सिचुएटेड है। और यहाँ पे क्या सिचुएटेड है? लेक मराकाइबो यहीं पे सिचुएटेड है। ठीक है ना। जो यहाँ पर पाया जाने वाला घास का मैदान है वो कौन सा है? लानोस। आगे बढ़ते हैं। It is an oil producing country. Economy of Venezuela is depends on petroleum. Maracaibo is a part is a part situated on Maracaibo lake, famous for oil export. इसी वजह से मराकाइबो को क्या बोलते हैं? ऑयल पोर्ट के नाम से भी जानते हैं। ठीक है। अमेरिकन कंट्री गुयाना, दक्षिण अमेरिकी देश कौन? गुयाना। अगर आप देख रहे हो तो ये रहा गुयाना। गुयाना की कैपिटल क्या है? जॉर्ज टाउन। ठीक। बाकी इसके बारे में क्या बात करना है कि गुयाना में जो मैक्सिमम रीजन है वो प्लेटुअस रीजन है, और यहाँ पर जो ज़्यादातर लोग हैं, maximum people in Guyana are Indian slaves. भारतीय जो मजदूर हैं वो उनको कैद करके उन्हें स्लेव बना करके लेकर के यहाँ पे लाया गया था और वो यहीं पर रह गए। तो इसलिए गुयाना की जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है वो किसकी है? वो है इंडियंस की।
इसके बाद आगे बढ़ते हैं दक्षिण अमेरिकी देश Surinam की। ये दक्षिण अमेरिका का सबसे छोटा देश है। सबसे बड़ा देश कौन सा? ब्राजील। तो सबसे छोटा देश आपका कौन सा है? Surinam. Surinam और गुयाना दोनों बॉक्साइट के एक बड़े उत्पादक देशों में से हैं। दोनों में किसका प्रोडक्शन होता है? बॉक्साइट का। ठीक है, बॉक्साइट किसका हो रहा है? एल्यूमिनियम का। तो दक्षिण अमेरिका का जो सबसे बड़ा देश कौन सा? ब्राजील। और सबसे छोटा देश कौन? Surinam. इसके बारे में क्या ये हो गया आपका। It was colony of Portuguese. किसकी कॉलोनी थी ये? पोर्तुगीज की। और it is the biggest bauxite producing country of South America. आप देख रहे हो कहां पर है, ये रहा Surinam. इसकी कैपिटल क्या है? परामारिबो। क्या? परामारिबो। ये रही परामारिबो कैपिटल किसकी? Surinam की, सबसे छोटा देश। और सबसे बड़ा देश ब्राजील। क्लियर? दक्षिण अमेरिकी देश French Guyana, ये रहा आपका French Guyana. कैपिटल इसकी क्या है? काइने। यह किसके लिए फेमस है? क्या क्या चीज़ें यहाँ पर? This is a colony of France. Present में ये फ्रांस के लिए की कॉलोनी उसी के कंट्रोल में है। कोरू, यहाँ पर सैटेलाइट लॉन्चिंग सेंटर है जो कि मैग्नेटिक इक्वेटर पर है। ठीक है, जो इक्वेटर है आपका कौन सा? मैग्नेटिक इक्वेटर, उस पर सिचुएटेड है कोरू। स्पेशली जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स लॉन्च होती हैं वो यहीं से लॉन्च होती हैं। कहाँ से? कोरू से, जो कहाँ पर है? French Guyana में। कहाँ पर? South America में। यहाँ तक बात बिल्कुल क्लियर है। अब इसके बाद आगे आते हैं दक्षिण अमेरिकी देश Bolivia. ये रहा आपका Bolivia. कैपिटल इसकी है लापाज, जो कैसी कैपिटल इसकी? पॉलिटिकल। सुक्रे कैसी है इसकी? Administrative capital. Administrative मतलब सेक्रेटरीट यहाँ पर होगा, लापाज पॉलिटिकल का मतलब पार्लियामेंट यहाँ पर होगा। इन दोनों की बाउंड्री पर, किसकी बाउंड्री पर? Bolivia और पेरू की बाउंड्री पर यह है टिटिकाका लेक। कौन सी लेक? टिटिकाका लेक, जो कि विश्व में सबसे ऊंचाई पर स्थित नौका वहन के लिए यूज होने वाली, प्रयोग की जाने वाली नौगम्य झील कौन सी है? टिटिकाका झील या टिटिकाका लेक, जो किसकी बाउंड्री पर सिचुएटेड है आपकी? ये है सिचुएटेड पेरू और Bolivia की बाउंड्री पर ये रही। इसके बारे में जानते क्या है कि Bolivia एक लैंडलॉक कंट्री है। इसका maximum region plateaus and mountainous है। ये एक पुअर कंट्री है क्योंकि प्लेटुअस एंड माउंटेनियस रीजन होने की वजह से एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट यहाँ पर नहीं हो पा रहा होगा। ये फेमस है किसके लिए? टिन के प्रोडक्शन के लिए। Bolivia is a famous tin producing country. आगे बढ़ते हैं, दक्षिण अमेरिकी देश Paraguay कहाँ पर सिचुएटेड है? Bolivia के ठीक नीचे आपको दिख गया Paraguay. ये रहा आपका Paraguay. कैपिटल इसकी आसुनसियान। ये भी कैसी है? लैंडलॉक्ड कंट्री है। कौन सी रिवर होकर के आ रही है? Paraguay रिवर आ रही है, जो आगे चल करके कहाँ पे किससे मिल रही है? पराना रिवर से। और फिर ये आगे चलती है, उरुग्वे रिवर आती है, यहाँ पे किस मिलती है, क्या बनता है? लाप्लाटा एस्चुरी। इतनी सारी चीज़ें फटाफट दिमाग में आ जानी चाहिए जैसे ही इसका नाम आपको सुनाई पड़ता है।
अब ये क्या है, इसकी, इसके बारे में जानते हैं। तो ये भी लैंडलॉक्ड कंट्री है, इसकी इकोनॉमी किस पर बेस्ड है, एग्रीकल्चर पर, और ये एक डेवलपिंग कंट्री है। कैसी कंट्री है, डेवलपिंग कंट्री। और यहीं पराग्वे के ठीक नीचे जो हमने आपको दिखाया पराना रिवर, उसी पर स्थित इटेपू परियोजना, इटेपू डैम या इटेपू परियोजना आपको याद दिला दें, यह एक बहुउद्देशीय परियोजना है। किस पर बनाई गई है, पराना रिवर पर, पराना नदी पर बनाई गई एक बहुउद्देशीय परियोजना है, जिसमें विश्व की सबसे अधिक जल विद्युत उत्पादन क्षमता है। वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा जल विद्युत उत्पादन क्षमता किसमें है, इटी, इटेपू बहुउद्देशीय परियोजना में। ये इटेपू डैम के पास में डेवलप की गई है और ये इटेपू डैम किस पर बना हुआ है, पराना नदी पर बना हुआ है। ठीक है, अगर आप इसकी लोकेशन देखना चाहते हो तो ये हमने आपको दिखाया था। ये रही कौन सी, इधर से आ रही पराग्वे रिवर, ये कहाँ पे मिल रही है, पराना रिवर में। पराना रिवर ये इधर से आ रही और फिर आगे जा कर के उरुग्वे में मिलती है, जहाँ मिलते हैं वहाँ पे क्या है, ला प्लाटा। क्लियर है, यहाँ तक कोई डाउट? तो अब आगे चलते हैं। इसके बाद आता है फॉकलैंड आइलैंड, फॉकलैंड द्वीप, South America का द्वीप है फॉकलैंड आइलैंड। किसके अंडर में है, ये रहा फॉकलैंड आइलैंड। किसके, इसकी कैपिटल क्या है, स्टैनली या फिर पोर्ट स्टैनली। किसका है ये आइलैंड, यूके का, यूनाइटेड किंगडम का। ठीक है, it is colony of UK and an island country of South America. आगे देखते हैं इसमें क्या है कि ब्राजीलियन वार्म करंट, ब्राजील से आने वाली जो गर्म जलधारा and cold current of Falkland, ये यहीं पर मिलती हैं। तो जहां पर गर्म और ठंडी जलधाराएं दोनों मिलेंगी, गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा जहां पर मिलेंगी, ऑब्वियस सी बात है कि वहां पर फॉग बनेगा, कोहरा, हल्का कोहरा बनेगा। तो फॉग इस वजह से इस पूरे आइलैंड पर हमेशा क्या रहता है, फॉग बना रहता है पूरे साल। ठीक है, पूरे साल फॉग क्यों बनता है, क्योंकि Brazilian warm current and cold current of Falkland यहीं पर मिलती है। तो जब फॉग बना रहेगा, छिछला समंदर होगा, तो वो किसके लिए बेटर होता है, फिशिंग के लिए। इस वजह से फॉकलैंड आइलैंड फेमस किसके लिए है, फिशिंग के लिए। इस आइलैंड को लेकर के अर्जेंटीना और यूनाइटेड किंगडम के बीच में डिस्प्यूट अभी तक जारी है। ये किसका होगा, फिलहाल इस पर कब्जा भी यूके का है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। दक्षिण अमेरिका का आइलैंड त्रिनिदाद एंड टोबैगो, कौन सा, त्रिनिदाद एंड टोबैगो। ये कहां पर होगा, ये रहा ऊपर आपका Trinidad and Tobago, Caribbean Sea में सिचुएटेड है। ठीक है, इधर त्रिनिदाद एंड टोबैगो। कैपिटल इसकी क्या थी, पोर्ट ऑफ स्पेन। इसके बारे में क्या क्या और कुछ और जानना है आपके पास में। ये एक आइलैंड कंट्री है, कैरेबियन सी में है। दो बिग, टू बिग आइलैंड्स हैं, कौन कौन से, एक Trinidad and Tobago. Maximum population यहाँ की कैसी है, वो इंडियंस है। यहाँ की मैक्सिमम पॉपुलेशन किसकी है, इंडियंस की है। यहाँ के प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर्स भी कौन है, वो इंडियंस ही हैं।
ठीक है, तो ये सारी बातें हो गई किसके बारे में, आइलैंड त्रिनिदाद एंड टोबैगो के लिए। कैपिटल इसकी पोर्ट ऑफ स्पेन। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप देखते रहिए videos by DRS maths and DRS toppers live. Playlist में जाइए, टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज सारे वीडियोस देखिए। वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, किसी भी वीडियो को स्टार्ट से एंड तक जरूर देखिए। आपके जो भी सजेशंस, जो भी क्वेश्चंस हैं उसे आप कमेंट में हमसे पूछिए, हमें बताइए, कमेंट जरूर करिए। वीडियो आपको पसंद आती है, इन्फॉर्मेटिव है, अच्छी लगती है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई जा रही है, तो आप इस वीडियो को प्लीज़ अपने सभी दोस्तों के साथ मैक्सिमम लोगों को शेयर करिए, जिससे हर कोई इसका बेनिफिट उठा सके। और सबसे पहली बात, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ठीक है। बेल आइकन को तुरंत दबाइए, जिससे हर आने वाले वीडियो की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिले। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।